गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे class eighth C chapter number four. Chapter number four, प्राणियों में प्रजनन। यह प्रकृति का नियम है कि सभी वस्तुएँ जो जन्म लेती हैं तथा जीवन यापन करती हैं, उन्हें मरना भी पड़ता है, परंतु मृत्यु से पूर्व वे सभी अपनी जाति की निरंतरता के लिए अपने जैसे जीवों को उत्पन्न करती हैं। किसी भी प्राणी द्वारा अपने जैसे ही जीवों का उत्पन्न करना प्रजनन कहलाता है। प्रजनन जीवित प्राणियों का सर्वाधिक विशिष्ट गुण है। यह निम्नलिखित रूपों में सहायक है। विशिष्ट वंश या प्रजातियों को बनाए रखता है। वर्तमान प्रजातियों की संख्या में गुणन में सहायता प्रदान करता है। यह जीवित प्राणियों के क्रमिक विकास में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो प्रत्येक पीढ़ी में छोटे परिवर्तनों द्वारा ही हो जाता है। मुख्य रूप से प्रजनन की दो प्रजनन को दो विधियों में विभाजित किया जा सकता है, लैंगिक तथा अलैंगिक। लैंगिक प्रजनन, इस प्रकार के प्रजनन में संतति उत्पन्न करने के लिए दोनों जनक नर तथा मादा जीवों का होना आवश्यक है, जैसे मछली, मेंढक, गाय, कुत्ता, मानव आदि। अलैंगिक प्रजनन, प्रजनन की वह विधि जिसमें एक अकेला जीव अपने प्रकार की एक अथवा अधिक संतति उत्पन्न करने में सक्षम होता है, अलैंगिक प्रजनन कहलाता है। अलैंगिक प्रजनन में नर तथा मादा दोनों जीवों का होना आवश्यक नहीं है। अमीबा में अलैंगिक प्रजनन होता है, ये उसकी संरचना है। जंतुओं में लैंगिक प्रजनन होता है। लैंगिक प्रजनन प्रजनन की विशेषता उच्च जंतुओं में एक अधिक उन्नत विधि है। लैंगिक प्रजनन में नर तथा मादा दोनों की ही आवश्यकता होती है। इस प्रकार का प्रजनन बहुत से जंतुओं तथा मनुष्य में देखने को मिलता है। द्विलैंगिक जंतुओं में दोनों नर तथा मादा अंग एक ही शरीर में विद्यमान होते हैं, जैसे हाइड्रा, जोंक, केचुआ आदि। निषेचन, जब नर सहभागी द्वारा शुक्राणु तथा मादा सहभागी द्वारा अंडाणु एक साथ संयोजित होते हैं तो एक नई कोशिका बनती है जिसे युग्मक कहते हैं। युग्मक जब बनते हैं तो वे गुणसूत्रों की आधी संख्या जनक कोशिका से प्राप्त करते हैं जो संख्या में दुगुनी होती है। निषेचन दो प्रकार का होता है, बाह्य निषेचन तथा आंतरिक निषेचन। बाह्य निषेचन के अंतर्गत आते हैं जब नर युग्मक तथा मादा युग्मक का संयोजन मादा सहभागी के शरीर के बाहर संपन्न होता है तो इस निषेचन को बाह्य निषेचन कहते हैं, जैसे मेंढक तथा मछलियाँ। आंतरिक निषेचन, जब नर तथा मादा युग्मकों का संयोजन मादा सहभागी के शरीर के अंदर संपन्न होता है तब निषेचन आंतरिक निषेचन कहलाता है, जैसे कुत्ता, बिल्ली, मानव आदि। मनुष्य में लैंगिक प्रजनन, बहुत से अन्य जंतुओं की भांति मनुष्य भी लैंगिक विधि द्वारा प्रजनन करते हैं, जिसमें नर तथा मादा दोनों साथी सम्मिलित होते हैं। नर प्रजनन तंत्र, निम्नलिखित नर प्रजनन अंग होते हैं: वृषण, शुक्राणु नली, मूत्रमार्ग, शिश्न। मादा प्रजनन तंत्र, मनुष्य में विद्यमान मादा प्रजनन अंग निम्नलिखित हैं: अंडाशय, जो अंडाशय बादाम आकृति के उदर गुहा में विद्यमान होते हैं, जो शरीर के दीवार के पिछले भाग में जोड़ने वाले ऊतक द्वारा स्थित होते हैं। प्रत्येक अंडाशय का कार्य प्रत्येक माह के अंतराल पर एक डिब्बा या अंड तथा हार्मोन एस्ट्रोजन उत्पन्न करता है। डिंबवाहिनी नली। गर्भाशय और योनि। द्वितीयक लैंगिक विशेषताएँ। एक शिशु नर है या मादा, यह जन्म के समय ही कुछ प्राथमिक गुणों द्वारा पहचाना जाता है। जैसे ही बालक चौदह पंद्रह वर्ष की आयु में नर तथा ग्यारह वर्ष की आयु में मादा यौवनावस्था या किशोरावस्था में पहुँचता है, तब शरीर की संरचना तथा आंतरिक लैंगिक विकास में कुछ परिवर्तनों को देखा जाता है। द्वितीयक नर में द्वितीयक लैंगिक विशेषता आवाज़ में भारीपन, मांसपेशियों का विकास, बालों का दिखाई देना, मूंछ दाढ़ी का विकास होना। मादा में द्वितीयक लैंगिक विकास, तीखी आवाज़, बालों का दिखाई देना, स्तनों तथा कूल्हों के आकार में वृद्धि। निषेचन। युग्मक शुक्राणु तथा डिंब यौन अंगों वृषण तथा अंडाशय में निर्मित होते हैं। नरों में केवल ये लैंगिक परिपक्वता के लगभग चौदह से पंद्रह वर्ष की आयु में तथा मादा में ग्यारह से वर्ष की आयु में निर्मित होते हैं। युग्मनज का शिशु में विकसित होने को प्रदर्शित करना। युग्मज की वृद्धि तथा विकास। नए जीवों के निर्माण के दो प्रकार होते हैं। पक्षियों, मेंढकों, मछलियों तथा रेंगने वाले जंतुओं में अंडे में विद्यमान युग्मज उसमें विद्यमान जर्दी का प्रयोग पोषण प्राप्त करने के लिए करता है। अंडे से नया जीव अंडे के कवच के टूटने पर बाहर आता है। लिंग निर्धारण। मानव शरीर द्विगुणित कोशिका से विकसित होता है। निषेचन के पश्चात निर्मित युग्मज में गुणसूत्र दोहरे सेट में विद्यमान होते हैं। निषेचन होते समय दो स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। ये इसका चित्र है। अंतःस्रावी तंत्र। हार्मोन ऐसे पदार्थ होते हैं जो शरीर में रासायनिक नियंत्रक का कार्य करते हैं। ऐच्छिक प्रभाव लाने के लिए ये अल्प मात्रा में ही होने चाहिए। ऐसे ही इसके अन्य और प्रकार भी हैं। इसके कुछ हार्मोन का विवरण निम्नलिखित है। एड्रेनल, इंसुलिन, वृद्धि हार्मोन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन। अत्यधिक जनसंख्या तथा इसके दुष्परिणाम। सभी प्रगति तथा आधुनिकीकरण होने के बावजूद भी अत्यधिक जनसंख्या की समस्या अभी भी राष्ट्र की प्रगति के लिए स्थिर विपत्ति बनी हुई है। बड़े परिवारों तथा उसके दुष्परिणामों के कुछ कारण हैं। पारिवारिक सोच, शिक्षा की कमी, आर्थिक कारण, अत्यधिक जनसंख्या के दुष्परिणाम। जैसे परिवार में अधिक संख्या में बच्चे उपयुक्त चिकित्सा, शिक्षा, व्यक्तिगत ध्यान तथा बच्चों की देखभाल के लिए वित्तीय समस्याओं का सामना करते हैं। कुपोषण से बच्चों में मानसिक तथा शारीरिक समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। बार बार महिलाओं में गर्भाधारण उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। इससे उनका पारिवारिक जीवन असंतुलित हो सकता है। ये था आपका chapter number four. Thank you.